मुकेश सिंह भगा के लेके अपने पसरे गांव का ही लड़का लेके भाग गया था। उसके कारण आज 2023 में उसकी पत्नी के साथ मेरा शादी हो चुका है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। कहानी फिल्मी है लेकिन किरदार हकीकत है। जी हां, मैं जो आप लोगों को तस्वीर दिखाने जा रहा हूं, उस तस्वीर को देखकर, उस कहानी को सुनकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। मामला khagaria का है, जहां पर दो महिलाओं को दो पुरुषों से प्यार हो जाता है। दरअसल होता क्या है कि नीरज की शादी 2009 में रूबी देवी नाम की एक लड़की से होती है। उसे पत्नी बना करके अपने घर लाता है। लड़की पसरहा की है। रूबी के दो बच्चे भी होते हैं। उसके बाद पास के ही मुकेश नाम के लड़के से प्यार हो जाता है। प्यार इतना परवान चढ़ता है कि मुकेश उसकी एक बच्ची के साथ उसको लेकर के फरार हो जाता है, शादी कर लेता है। नीरज विरह की अग्नि में जलने लगता है, दिन कटने लगते हैं। तभी मुकेश की पत्नी का फोन उसको आता है। और मजेदार बात यहां पर मैं बता दूं कि मुकेश की पत्नी का भी नाम रूबी होता है, जैसे कि नीरज की पत्नी का नाम रूबी था। तो मुकेश की पत्नी नीरज से संपर्क करती है, क्योंकि दर्द तो उसके दिल में भी था, क्योंकि उसके पति ने दूसरी पत्नी रख ली, दूसरी पत्नी को अपना लिया, दूसरे की बीबी से शादी कर ली, तो ये दर्द तो था ही। तो अपनी सौतन के पति से उसने संपर्क किया, उससे बातें की, बातें होने लगी टेलीफोनिक। उसके बाद प्यार परवान चढ़ने लगा। प्यार इतना परवान चढ़ा कि इन दोनों ने भी शादी करने की ठान ली। और आप देख सकते हैं तस्वीर में, मंदिर में नीरज और रूबी शादी कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर इस तस्वीर को वायरल कर दिया है, बयान भी दिया है नीरज ने। आप सुन सकते हैं उसकी जुबानी, उसकी कहानी।
मेरा शादी 2009 में पसरा गांव में रंजीत सिंह की बहन के साथ शादी हुई थी, जिसमें कि मुकेश सिंह भगा के लेके अपने पसरे गांव का ही लड़का लेके भाग गया था। उसके कारण आज 2023 में उसकी पत्नी के साथ मेरा शादी हो चुका है। मैं सुखी से जी रहा हूँ।
तो सुना आपने। अब इसमें एक दिलचस्प बात यह भी है कि मुकेश जब नीरज की पत्नी को भगा करके ले गया तो उसकी बच्ची को भी ले गया। तो अब नीरज ने जब मुकेश की पत्नी रूबी देवी से शादी की है तो उसके भी दो बच्चों को अपना लिया है। तो मां के साथ बच्चे जो हैं वो फ्री में आ गए हैं। दोनों तरफ एक दूसरे के बच्चे चले गए हैं, दोनों ने बच्चों के साथ एक दूसरे की पत्नियों को अपना लिया है। तो कहानी है ना दिलचस्प। कहानी तो फिल्मी है लेकिन किरदार हकीकत है और काफी चर्चाओं में है, क्योंकि ये कहानी, ये तस्वीर अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और ये कहानी जो कि हकीकत है khagaria की है और khagaria में चर्चाओं का बाजार गर्म है। तो बने रहिए deswanews के साथ देश दुनिया के तमाम खबरों के लिए। अब तक के लिए बस यही तक, फिर मिलते हैं नए मुद्दे नए सरोकारों के साथ। deswanews देखते रहिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।